कि अगला नंबर है कुई आपके पास कि नी बोल रहे हैं आप लोग शान तो यह दोनों कुश्चन तर्ट मेंटीजिक्स बच्चे बड़ा ना इसकी ना यूनिट देखो एंड में जाकर तुम खुद ही समझ जाओगे फैल तु रियक्शन देखो मॉलिक्लर विट दो सुच है इसका और एक्वेशन बैलेंस है नी तो पहले बैलेंस कर दी तो कितना यूज हो गया 412 अब तुमना इसके उनिट देखो उसमें मोल पर ग्रैम ओफ रेजिन क्वेशन पढ़ें वट वुड बी दर मैक्सिमम अमाउंट ओफ कैल्शियम आयन कंज कैल्शियम पूछ रहा है क्लियर बाइदा रेजिन तो एक मोल इसका 412 ग्राम इसके अंसर अ कि यह सिर उसने पुछा कैल्शियम के एक मोल पर रेजिन के कितने ग्रैम्स यूज हो रहे हैं मोल पर ग्रैम कि समझे क्या चल अच्छी बात है यह समझा क्या ठीक ठीक है टू टू ट्वंटी सेवन हां जी अगला पेज बच्चे नमबर आपको बोलना पड़ेगा फिर मैं डाउट बताऊंगा आपको 3.16 में 3.16 से पहले किसी बच्चे कोई डाउट नहीं है चल 3.3 बता दो 3.5 बता दो 3.3 याद करो क्या बताया था यह अब कली तो असाइनमेंट का क्वेशन निकाला था बच्चे डिस्प्लेस से बल ने डिस्प्लेस्ट एक ही तो एच निकल रहा है इसका तो ढ़को ठीवेट च्चेक करो ड़काः यह तो एक सता आपको बताया था अडेटा था अफ़या थे लिख अच्छी ट्रीट Tip अगर इसकी जगा दो एनने वे चोत्ते बताओ बटा क्या गड़ते फिर गड़तो गड़तो थ्रीपन फाइव अब थ्रीपन फाइव को न थोड़ा सा तसली से देखो यह ऐसी कोश्चन है जो तस-दस सेकंड में हो जाते हैं बच्चे ध्यान से सुनो पहले तो ிरू mensen यह सोच ले में अब मुझे तो पता और आपको भी पका बताय कि ओ की वन इंसी क्या होती तो तो थी तो इढली टो ऐने कि ए आँ यह ले वैलु दू है नอ टीक है अब सुनों अम मेटल एम औव इक हलेंड शी व्यानिक इटन्गल हो कोन है इस गुरुमन गुरुमन बच्चे वाई किसकी वलेंसी एम की तो य को जब इस पे यस और नो यह सिर्थ वाई जब इस अ वेलेंसी ओफ म उसके एक्विविलेंट वेट से मल्टिप्लाई किया तो उसका एट्मिक वेट बना करें नहीं बना तो जहां भी equivalent weight multiply with valency होएगा, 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 वो पक्के answer है, अब आपके पास जो x की value है, वो 2 है, तो 2, 2 से कट गया, equivalent weight into y, ये multiply तो गलत, ये multiply नीचे जाकर तो गलत, तो आपके पास एक ही तो answer बनता ह है कुनसा वाला equivalent weight multiply with valency equivalent weight multiply with valency or two two से cancel हुआ तो यह atomic weight के बराबर value आगई आपकी कि कि अ कि कि किसी को atomic weight के बार में पता ही equivalent क्या रिलेशन इसका इतमिक वेट का तो यह लगता आप से क्वेश्चन नहीं पूछने चाहिए बस सीधे सीधे विस काम करा ते रहो न स्था ना और वह फाइदेमंद निए सीधे काम ना के ला हाँ तो एक्विविलेंट वेट इंटु वेलेंसी आपके पास क्या हुआ एंटु वाई और टू-टू से कैंसल होकर सीधा-सीधा कोन आगया अगया अगला नंबर कोन सा था अगर आपके पास 22.4 लीटर ओफ है तो इसका मास क्या होता है आपके पास दो ग्राम 0.7 लीटर हो तो दो बटा 22.7, 22.4 इंटु 0.7 ग्रैम्स ये हाइड्रोजन का मास आ गया अब इस कुश्चन की पोल खुल गई कैसे हाइड्रोजन डिस्प्लेश्मेंट मेथर से एक्विलेंट वेट कैसे निकलता है मास ओफ क्या लिखा सटेन अमाउंट ओ मैटल मेटल का या एलिमेंट का तो सीधा मास ओ मैटल निकल कर आपके पास कैल्कुलेशन की बदा अंसर आजाएगा ठीक्यों कि शीधे सीधे फोर्मले लेकिन तो रिकमाई हुए हैं बस वेल्यूज को माई यहल्की अगले दो कुश्च्यन कि अगरमन केड़ा काना है भी ओ कर मन में एक आने काने का रिटा गुड़ा होता है या यार तुम करते ही क्या यार क्लास में बैट के तो ऐसी हरकते मत करो बाग्या तुम कुण सब्सक्राइब करता तो दे ओ कुरमन बतादे यार यार यह पताएगा निया मुझे पता है हां जी 14 15 33 16 3.16 हां जी हां जी टेंचनल स्पेसिफिक हीट और फेनल इसका अंसर निया रहा बच्चे थे कटा वेना यार विक पके बच्चे थे न उन से लिए या यह इसका अंसर नहीं आ रहा एक्ट्रमेट में तुम इस दिन बताया था था ना हम उसके स्पेसिफिक हीट का मल्टिप्लाई किससे करो एक्ट्मिक वेट तो सामनी क्या था आपके पास 6.4 और आपको यार दे इसके यूनिट क्या कराई थी 6.4 की बता दे यार अपने नोट सी चेक कर लो जू लिखा था कि कैलरीज लिखा था था इसका मतरब ठीक है बिल्कुल अस पैसिक हीट आपके पास है कितनी 4.2 यह एक्ट्मिक वेट यह 6.4 तो एक्ट्मिक वेट 6.4 चार ओप्शन में मच जाना सिंपल सिंपल अपने सुलूशन की तरफ जाना अटमिक वेट इस इकोस तो 6.4 पाय 4.2 और पूछ किया रहा है एक्जेक्ट तो एक्जेक्ट के लिए आपकर ना क्या पड़ेगा एक्विलेंट वेट इन्टू वेलंशी इसी क्वेस्ट वेट तो आप सोचो एक्टमिक वेट तो वैसी तो ढई निकल रहा है और एक्विलेंटवेट यह तो एक्विलेंट वेसी तो डाही निकल रहे है तो इसमें कुविज़चन में फोल्ट है यहां पे सबसे पहले अप्रोक्स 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 सब्सक्राइब करने हैं, बस देटा गलत था, इसलिए कोश्चन में गलती है, तो के सार, 4.2 तक बोलो, सब्सक्राइब 4.2, ML एक्विविविलेंट्स उफ एन ने, रिक्वाइब टो रिएक्ट, विद 12 मिलीग्राम्स उप मेगनीशियम, सबसे पहले तो 12, आपको बता है, मेगनीशियम का एटोमिक वेट कितना है, 24, और एक्विविलेंट्स कितना है, 12, हाँ, तो 12 में 12 का, वैसे ही 10 दिस टू पावर माइनस 3 है, क्योंकि 12 मिलीग्राम्स है, डिवाइड बै टो ये 10 दिस टू पावर माइनस 3 कि एक्विविलेंट्स हो गए, और आपसे पूछ क्या रहा है, मिलीग्विलेंट्स तो भाई एक्विविलेंट को ML एक्विलेंट में कैसे बदलते हैं, 1000 से मल्टिप्ले करके, प्रोब्लम पते क्या बच्छे, 1 कि dwels mendAL हिए, के गश्यक्विलेंट को मल्टिप्ले विद 1,000 करना है, क्या प्रोपन्ट 2 की समझ में आई आपको, पहले तो आपने दिये हुए 12 milligram को किसमें बदल देना है पहले तो आपने 12 milligram को किसमें बदल देना है इन दो ग्रैम्स में फिर उसके equivalent weight का divided तो बन जागा equivalent equivalent को हजार का multiply तो क्या बन जाएगा वह ml equivalent पर हमेशा का रूल है, ML equivalent किसी एक के पता हूं, तो उतनी ही दूसरे के होते हैं, क्यों यह है concept of gram equivalent, N1 V1 is equals to N2 V2, इसमें बलंसिंग की नीड़ नहीं होती, किसी एक का, अगर हमें ML equivalent पता चल जाए है, तो दूसरे के ML equivalent बराबर ही होते हैं, always, no need of balancing. अगला नमबर? 4.5 अभी जो मैंने बात बता है, उसको एक बार सुना था, आपने तो एक बार पढ़के देखो, तुरन समन में आजाएगी बात, एक बार सुन, जो मैंने बोला था, उसको एक बार रियलाईज करो, कि मैंने क्या बोला था, अगर आपके पास 0.01 M solution of KMNO4 from its impure sample बनाना है, of which the percentage purity is known, the weight of KMNO4 required will be theoretical mass का जाद ही, जो impure है, impure है, पीछे question ही आए था, जिसमें हमने 100 by 80 किया था, जिसका आंसर आ रहा था, I think 122.5, लेकिन B answer आ गया था 152, कोई भी अगर इंप्योर सेंबल, इसे सुनो, अगर कोई 80% प्योर है, इसमें impurity 20% है, और तुम्हें उसका, अगर 100 ग्राम यूज करना है, तो तुम सो ही थोड़ी लेके चलोगे, 120 लेके चलोगे, 135 लेके चलोगे, 130 लेके चलोगे, अमाउंट तो, जितनी चाहिए उसे ज कांटिटी आएगी, चितनी आप चाहते हो, ठीके सर, अगर कोई भी सबस्टांस प्योर है, तो 100% यूज कर लो, कोई इंप्योर है, तो जादा यूज करोगे, तभी तो एकसेट उतनी कांटिटी पहुंच पाऊगे, जो चाहिए, जो चाहिए, पहुं, यास सर, सर, 4.7 बता दो, अब पढ़ो अपने आ, 4.7 अभी तो बताय था, ठीके सर, इसका अंसर, वही आगया, 0.1, पहला आंसर, वही होगा, वही होगा, वही होगा, यह सर, ठीके न, concept is N1V1 is equal to, यह बुत कोई difficult concept नहीं होते, बस हम फैमिलियर नहीं है, या फिर, जब हम 11 बार में काम करते हैं, यह बात ही नहीं कर पाए, यह बात है, और कुछ नहीं है, जब 4.17 जब देखो जी, एक बार ध्यान से इसको, बी ए सील टू, एन ए थ्री पी ओ फोर, और यह 11 बच्चे का काम किया हो है, तो उसने इसको बैलेंस किया हो है, तो इसका मुल उसने काम तो ठीक किया होगा, तो बैलेंस हम भी कर लें, यह तीन है, यह दो है, यह ऐसी चलेगा, य अब बार इक वेसिख्स हो जायेंगे, क्योंकि अन, अब वो करा है, इंदा अबो एक्वेशन, इफ दे नम्बर ओ ओफ, मॉल्स ओफ, सी, सी, यह ए है, यह बी है, यह सी यह ए यह दी है, मॉल्स ओफ, सी, फोर्म डार पॉइंट टू, ठीक है, तन ए रिया क्ठ इस पॉइं अगर तुम 0.6 यूज करोगी ठीक होगी बात सी फोंडर 0.2 तन ए रिएक्टिट इन इस 0.6 ये तु ठीक जा रहा है अच्छा जी अब और आके बढ़ते हैं ML equivalent of D formed is 0.2 then A reacted point 1 ML equivalent is 0.2 ये यूज होएंगे अगरो पॉंट्ट बन दूसके 0.2 ये यूज होएंगे यहां concept क्या लगता है वही सेम चिशको हम तीसरी बार पढ़े है आज की class में N1 V1 is equal to N2 V2 और मुझे अच्छी तरह आधा रहा जब थीरी में इस बात को टाया था ना ML equivalent or equivalents are always the same no need to balance the chemical equation but we have need to write balanced equation to confirm our the moles 3 moles 2 moles 1 moles 6 moles लेकिन इक बद बलू 1 equivalent 1 equivalent 1 equivalent 1 equivalent simple तो यह क्या हो गया गलत हो गया अब COT आप पढ़ो फिर पता चलेगा कि आप में कुछ सुन पारे हो कि नहीं क्याकित कि तरी आप अब आप खरे हो एंग क्याक पॅ में । कि गला गया सर्थ सी गला थे हैं यह सो टी पड़ो अच्छी गला थे हैं एने सिल का एन फेक्टर वन है उसने का जी अगर सी कि पॉइंट दो ग्रैम एक्विवेलेंट यूज आ रहा है तो डी के पॉइंट दो ग्रैम एक्विवेलेंट बन रहे हैं मुझे तो ठीक लग रहा है यह अगर दो एक्विलेंट यूज आ रहे हैं तो ठीके भी पॉइंट दो बन रहे हैं और एन फेक्टर वान ने तो पॉइंट दो मॉल बोल तो फरकी नहीं पड़ता अच्छा तो दो लिख दिया रहा है यह गलत हो गया गलत हो गया बच्छे गलत हो गया इस पॉइंट तो कि दिया दिया इसका पिला का तौई फेसे कि न उन्हीं है और आई दिश्चों अ फिक्व यह को चलो कि मैंने सी वी इंकरेट्म पॉला डी बींकरेट्ट वह लाँ है अ is.. पॉइंट 2G equivalent और 2 mool बराबर कैसी हो सकते हैं भाई ? पॉइंट 2Equivalent होता है और 2 mool होते है तो ठीक था है निजील का कईख़ गए बात है न वेक्टर 1 है कि पतारों है इसके कंसे इस कंसेप्ट को अब अपने दिमाग में डाल पाएगे नहीं कि इक्विलेंस बराबर होते हैं इक्षिन बैलेंस डोचा नहीं हो लेकिन मोल अलगलग हो सकते हैं वो इक्वेशन के बैलेंस करने पर पता चलेगा हाँ अब हाँ अब 18 19 20 21 22 तो अब तरेक्व पिच्छे कर रह गया है पॉर थर्टीन बता आंप पॉर पॉइंट वाल थी पिच्छे तो नहीं है इसी पेज पर है यह से मैं लोग वह लेक्षिन के पिच्छे एक बार में चेक कर लोगी ना लैक क्यों कर रहा है एक सब्सक्राइब लुक ना यह ठीक है स्क्रीन आगी ना यह सर यह है एन्ने एच स्यो थी प्लस एने सी एल से थर्टीन है फॉर पॉर पॉर पॉर्ट वैंट्री मुलैरिटी ओफ हंडड़ सीसी ओफ एचल स्यूशन कंटेनिंग वन मोल इन वन थाउजन यह तो इंटेंसी वैल्यू है इसमें क्या फर्क पढ़ना है मेरी बास सुनों यह तुमने एक सुलूशन तयार किया मोल वन थाउजन उपर वन थाउजन का डिवाइड कर दिया तो वन एम बन गया बन गया ना वन एम अब इसमें सेंपल उठाकर इस कंटेनर में डाल दिया स्वें मेल तो क्या इसकी कॉंसेंट्रेशन बदल जाएगी और यह बात अपनी कोपी में कहीं लिख लो मुलैरिटी नॉर्मेलिटी यह सब ओल कॉंसेंट्रेशन येट्स आर इंटेंसीव इंटेंसी मतलब इसके टुकडे नहीं होते इंटेंसी मतलब जिसका डिवीजन नहीं कर सकते आप अचा बात पताओ अगर आपके पास पानी एक लिटर कितने भी उबलेगा अगर तुम चाय बनाओ घर में पांच लोगों के लिए और पांच अलगलग कप में डाल दो क्या सबको अलगलग टेस्ट आया कोई को लेगा मिठी यार फिका हो या बिल्कुली ये तो कड़वी हो गया ऐसा बूलेंगी क्या जितना मिठा डाला है पांचों में उतना ही ड इसके पचास टुकड़े कर दो जा पांसों टुकड़े कर दो उसकी कॉंसेंट्रेशन तुभ ही रहेगी ना ये सब कंफ्यूजन बताना है कि तुम्हीं लगा चोथा अंसर देना इसका है सब्सक्राइब कुश्ण में अब तु क्लियर रही है इंटैंसिव ये ने बच्छ लोग शब्सक्राइब पीच्छे पूच्छे देना वो बले सारे मेरप चलो कोई बात नीए तो क्लीर हुए ना मिच्छी बात इस इस इंटैंसिव एल्यू ये तो और बोलो वो मारा सिंगर कांग आंगा क्या नम था बर्मन यास बोल भी कि तहने लग्या सिरफ वैसे मित्र को पता है अम्रतमान मेरा पढ़ायावा लड़का है अब सोच ले तो नेक्स्ट अम्रतमान बन सकता है मजाग नीं कर रहा है सच बोल रहा हूं हांजी 424 वोला सीरिस लेगे मेरी बात को ना 424 और चलो कोई नहीं पूछ रहा है यह सदमे में आगे मेरी बात सुनके अगर बता दो यार कुशन बता दो फॉर पॉर पॉंट्टी सेवन लो जी अगर कोई पता लगा कि इसके बाद हम काम नहीं कर पा रहे हैं तो बुकलेट में से तो बदल लेना इसको ना कि विच्व फॉलोइंग ग्राफ इस नोट करेक्ट्ली री प्रेजेंटेड यह मोल्स ओव सुल्यूट मोल्स थोड़ी बदलते हैं किसी के यार अच्छा ठीक है कॉंस्टेंटी तो कह रहा है यह नहीं बदलते ठीक चल रहा है मेरी बास तो नोना बच्चे मालो तुमने न एक लिटर पानी के अंदर ना आधा मोल गुलकोज डाल रखा हो टमपरेचर चेंज करते रहो तो हो सकता उसका जो वोल्यूम है न वो कम कम होते वो सुलूशन गाड़ा होता जा रहा है लेकर जो सुल्यूट उसके तो मोल फिक्स ही रहेंग ना गुलकोज थोरी उड़ जा इनवर्सली टुदर टमपरेचर वो सारी वोल्यूम वाली टर्म डिपेंड करती है अच्छा थर्ड फोर्थ मोल फ्रेक्शन ओफ दर सुल्वेंट डिलूशन बढ़ने के साथ साथ में इस निक्रीज होगी है हुम् सोल्वेंट कह रहा है ना तो सोल्वेंट बढ़ता गया तो उसकी मोल फ्रेक्शन अगर किसी को समझ ना आया हो तो मिरे पास तरीका है यह मिरे पास इथिनोल है यह पांच ग्राम है और वोटर मिरे पास 50 ग्राम है ठीक है जी मैंने वोटर को बढ़ा के सो ग्राम कर दिया डिलूशन बढ़ा दिया फिर वन फिफ्टी ग्राम कर दिया डिलूशन बढ़ा दिया दो सो ग्राम कर दिया डिलूशन बढ़ा दिया तो जैसीन का डिलूशन बढ़ता जा रहा हूं सोल्वेंट का मोल फ् स्लुशन चैप्टर का मैक्सम पाड़ कर चुके अच्छा जी 28, 29, 30, 31 फिरू बेर इधर से यह वाला पार्ट मोल कॉंसेप्ट की लेवल वन की भुक होना भी बहुत बड़ी ओपर्चनेटी यह तुमारी पता है अगर तुमने कर लिये तो कि कि 520 तक कोई कुश्चन ने किसी के पास कि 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 हाँ भी क्या करें अब हाँ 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 हुए कुछ बोलो यार हाँ हाँ सुल्यूशन का व्यार पेस्साइरमेंट खोल लो कि मोल की असाइनमेंट में मेरे दो कुश्चन थे हाँ हाँ मोल की असाइनमेंट तुम्हें ढूंडनी पड़ेगी यहां पे ना मैंने कल लगाई तो थी अच्छा वो ठीक है ठीक है ठीक है उसमें मिल जाएगा मुझे ना मोल से नोल यह बला यह ठीक है सेनमेंट तो बन जाएगे हमरी नमबर बोलना इस नमबर से देंटी पाई अ अ अ अ वेल्डिंग फ्यूल गैस कंटेंस कार्बन हड्रोजन ओनली ठीक है अ बर्निंग अ स्मोल सेंपल उफ इट इन ओक्सिजन गिफ्स 3.38 0.690 ग्रैम्स ओफ हैड्रोजन और अधर प्रड़क्ट क्लियर होगी बात ठीक है अफ वोल्यूम अटर अफ इस वेल्डिंग गैस यह काट दें सारा एक पर अगर आपके पास 10 लिटर का मास 11.6 है तो 22.4 लिटर का मास क्या होएगा 11.6 divided by 10 into 22.4 यह यह 2.24 हो गया 11.6 का 2.24 से मल्टिप्ले करके देखो जो मोलीकलर वेट आ गया इनमें से कहिना गई तो हिट करी जाना है उपर का कचरा पढ़ने की नीडी नहीं आपको 11.6 का मल्टिप्लाई 2.24 के साथ यहार है 26 26 यह है अगर मैं दस लिटर का वेट करता हूं तो वह 11.6 आता है वेइंग एज 11.6 तो मैं इनका कोई दिक्रत नहीं अगर दस लिटर का मास इतना आ रहा है तो ट्वंटिट पन फॉर का जो आएगा वो मुझे मुझे मुलिकलिवेट के इंफोमेशन देतेगा और किसी बच्चे के पास इस पेज का डाउट हो फिर बात में को के डाउट फस गया बच गया यह हो गया वो गया जल्दी से बोल दो हाँ वही कोई महान चनता है कि सब सैसी बोलो कोई डाउट नहीं है कि लेवल टू किसका बुकलेट का तो चली रहा था बच्चे रोक लेते मेरे को तब मैंने इसको खोला ढूंड के मुझे लगा आपने सिरफ लेवल वान धी डिसक्स करना है ऐसा कभी होता ही नहीं अपनी चोईस बताओ हम तो आपके कोडिंग ली चलते हैं बच्चे अहां जी सर हम तो अपनी चोईस लगाते ही नहीं कभी जैसा बच्चा बोलता है हम वैसी करते हैं यह देखो बच्चे अगला कॉनसा नंबर थाटी सिक्स येस सो येलो जी ये लिखा कैल्सिम कार्बोने ये लिखा 2HCl, कैल्सिम क्लोराइड, CO2, वोटर, यहां आपके पास है 250 मिली लिटर, 0.76, रियक्स विद 1,000 ग्रैम्स मलब 10 मोल, नम्बरों मोल्स उफ कैल्सिम क्लोराइड अभी पता चल जाएगा, सबसे पहला काम क्या करना है बच्चे ध्यान से सुन और समझो, इसके स् ये 215 x 2.76, क्या बन गए इसके, ये बन गए मिली लिटर मोल, इसमें 1000 का डिवाइड करके पहले मोल में कनवर्ट करो इसको, और फिर इसके स्टोकिमिट्री का डिवाइड मार दो इसके अंदर, बैलेंस रिक्वेशन है, वापिस बताओं सारी बात या क्लीर हो गई, पहले क्लीर के मोल कालो, पहले के मोल कालो, हजार बटा दस, इसको इसको कार्टी देता हूं है, 1000 x 100, ये 10 मोल ये गिवन है, फिर इसके 250.76 डिवाइड बै ये 1000, ये मोल बन गए, ये मिली मोल ते, ये दिवाइड करती मोल बन गए, ये 0.24 आजाएगा, तो ये भी गिवन है, 0.24 मोल, अब इनके स्टोक्योमेट्रिक एकवेशन का, स्टोक्योमेट्रिक अमाउंड का डिवाइड करो, दस में एक का, 0.24 में भी एक का, उसे 2, से 2 का नहीं होगा उसमें, 2 का, सुन समझ पारे हो बच्चे क्या करें, ये सर, तो ये आपके पास 0.12 अब चाहता क्या है, अब चाहता क्या है वो अपसने से, तेन द नमबरों मोल्स फ्कैल्शियम कलेट्रिक फोर्म्ड, तो लिमिटिंग रिएजेंट्रिक आपके पास को नहीं हो है, 250 इन्टु 0.76, डिवाइड बे 1,000, ये इसके मोल होगे, वो हजार ग्राम था आपके पास है एक अब हम लूग, तो फोरे तो वाइड है, उरियो एल टो कि पॉल्ट फोर वा था, हाँ, डै। वाइड फोर्यू था, जीज भाइड मुटिंग रोष, घ्रिधा द म मुटिखे हां। फोरिट्र फट्रिक आपके अगी मियूआ, यसद्सली को चाहते ह। पास इसका अंसर क्या गिवन है इसे देखना पिछे इसको फॉर्स्ट गिवन है जिरू पन जिरो नाइन फाइव तो कुछ मिस्स कर रहे हैं इसमें हम लोग क्या मिस्स कर रहे है किसी ने इसको किया हो तो हीट कर सकता है इस पर हो सकता है कि ओंस्पोर्ट मेरे दिमाग में कोई बात ना जा रही हो 1000 ग्रैम्स पाइव हंड्रेड यह टैन मूल है इसके बारे में बात करूं तो यह 0.76 250 ए पाइव न थाउजन तै यह 4 है यह यहार हमने गलती पदी किया किया यहां पे न 0.76 by 4 0.76 by 4 यह 0.19 है अचल में अचल निमिटिंग रेजेंट मना था यह 0.19 आगे न वो फिर 0.76 इंटू 250 बाइव न थाउजन तै राजिल इसको 2 से डिवाइड करो बिल्कुल ठीक है हम गलती कर रहे थे न हमने 2-4 लिग दिया उसको ठीक है किया है हमने कलती कैल्कुलेशन में करती है मैं सब्सक्राइब क्या करती है पॉइंट नाइंटीन डिवाइड हमारा फोर्मॉला तो गलत होई नहीं सकता ना जो मैंने आपको बताया था न वो एक सिंपल ट्रिक और जितना लिमिटिंग होएगा बच्चे पुच्छे लिम पूचे किसी का मोल पूचे किसी का मास पूचे करते रहना कॉशना गे तो कि यह गलती कर दीच हम ने जरुपन 7654 को पॉइंट टू फॉर लिग दिया वो नाइन 620 24496 मिन 76 966 कलिया ठीक अगला देखना आवी चलो फिर मोल की सर्चिंग शुरू हुई तो 11th हैड्रोजन मोल आपको में नंबर आफ न्यूट्राउंस इन 1.8 ग्राम आव वाटर विल अप्रॉक्स्मेट भी तुमने जो गलती किये वो पते क्या किया है है हैड्रोजन में न्यूट्रोन माल नहीं जबकि हैड्रोजन में न्यूट्रोन होते नहीं अगर मेरे पास 1 mol of the water हो तो इसमें 8 into clear पहले तो मैं सिंपल लिखा हूँ कितने वोडर मोलीक्यूल हैं 6 into 10 दिस्टोफ और 23 water molecules हैं और 1 तो इसमें 8 न्यूट्रोन है और अगर 6 x 10 दिस्टू पावर 23 मेरे पास वोटर मोलीक्यूल सो हो, तो 6 x 10 दिस्टू पावर 23 x 8, mean 48 x 10 दिस्टू पावर 23 न्यूट्रोन्स है, तो ये एक मोल का कमाल है, और अगर अगर आपके पास 0.1 मोल हो, कट ये कंवल का कमाल है ये एक कोल वोट्टारwest के पास इतने वोट्र मोलीकूल से है एक व्यूक्षल में और नीटोन है और इतने वोटर मोलीकूल एवगे टूरों के बरबर हिसे वाझ अगर कि अंदर कि गुर्मन था ठीक है ठीक है कि तुन्हें हाइड्रोजन में न्यूट्रोन मान लिया होएगा ना मचे हाइड्रोजन एक ही तो एलिमेंट पूरी प्रेट्रियों में जिसमें न्यूट्रोन नहीं होता कि यस और नंबर बोल दो फटा-फट कि कि अभी क्या करना वे यह हुआ हमार पास HCL यह हमार पास हुआ अमुनिया यह हमार पास हुआ अमुनिया यह बैलेंस करें तो वन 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 है इसका मोल्लिक्लर वेट 36.5 है यह 17 है ठीक है जी तो अगर 36.5 ग्रैम्स ओफ HCL नुटलाइज हो रहा है 17 ग्राम से तो वन फॉर्टी सिक्स ग्रैम्स कितने से नुटलाइज होएगा 17 डिवाइड़ थर्टी सिक्स पॉंट फाइफ इंटु वन फॉर्टी सिक्स ग्रैम्स ओफ द अमुनिया तो इस एक्स की वैल्यू तो हमें पता चल गई इस एक्स की वैल्यू कितनी आजाएगी सोल कर लेते हैं अगर किसे निकाल रखी हो तो अच्छी बात है एक सेक्ड नुक जो बस न कई बरना कैल्पलिशन बलंडर जाता है तो उससे हम उसको फेस ना करें तो वह कर लेता हूं इंपर 17 इंटु वन फॉर्टी सिक्स रहा हूं वेट उमौनियम सल्फेट रिक्वा एड फॉर्ट प्र्रॉडक्शन ओफ एक्सोपॉट डीर एंस जीद है और यह मोさいुट हरा और थर्टी एट थर्टी एट थर्टी फॉर याग आपके पास कितना टू और वन थर्टी टू चैकरना वन थर्टी टू यह है एक्ष्ट वेस्टो फॉर हाँ यह एगा थिक है अब बात को जोड़ा सा हो सब्सक्राइब समझ भी गए और जिसने भी कुशिन पुछा है अगर मुझे थर्टी फॉर ग्रैम्स अमोनिया मिलता है वन थर्टी टू से तो सिक्स्टी एट डबल तू सिक्स्टी फॉर से मिल जाएगा यह सर बात समझ गए ना हां जी स्ट्लियर तो अब इसको पैसे फसे कैसे तुम थर्टी फॉर तक कोशन दंग से निकाल के रहा है थर्ट जो लोग बोल रहे थे लेवल टू कर लेते हैं कोई डाउट नीदर तो सुल्यूशन नहीं पूछ लोगर यह भुकलेड़ पूरी कतम कर लिया आप लोगोने तो यह निट्रोजन रहा यह हैड्रोजन रहा यह अमूनिया बना वन मोल इसका फोर मोल इसका क्लियर और वो बात में सोचेंगे यिल्ड क्या है फर्दर वोटर इस एड़ेड पानी एड़ कर दिया तो दस रेक्शन मिक्षर दिजोल्स ओल अमूनिया तो ठीक है अमूनियम हैटरोकसाइड मोल फ्रेक्शन अफ एच्टू इन दा गैसिस मिक्षर काम शुरू हुआ वन बाइवन फ लोग बाइश हुआ हैट्यासटर यहाट इस वीडल स्वाहीं की तो डिल्डिकर इस लिम्वेटिंग बना नाइट्रोजं मिके तने मूल अमूनिया देना था आपको एक मोल नाइट्रोजन का एक मोल को इसके स्टोक्योमेटरी से मल्टिप्लाइ करके कितना आ गया तो मूल यह एक्सपेक्टेड है ना ऐसी तो कड़ते हैं हम लोग बैलेंस डिक्वेशन के अमाउंट को ठीक है अब वो करें येल्ड फिफ्टी परसेंट है तो ये एक बना वन मॉल अब ये एक मॉल बना तो हांट रोजन कितना कंज्योम हुन अचिते हैं पूरा तीन मूल अ गये सねण बोल रहा हूं आपको समझ में आ रहा है लिग लिग के बताता रहूं नहीं से समझ आ रहा है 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 थीडरोजन का 3 मोल कंज्यूम होना चाहिए था लेकिन 50% डिल्ड आई है तो 3 मोल में से कंज्यूम कितना वह वन पंट 5 मोल कि इनीशियल 4 मोल है थोजन इनीशियल 4 मोल है थोजन रिमेनिंग 2.5 मोल फैट्रोजन नेट्रोजन की बात कर लूँं इनीशियल 1 मोल फैट्रोजन यूजड़ 1.5 मोल फैट्रोजन रिमेनिंग 1.5 मोल फैट्रोजन अमोनिया थो सारी गई काम से 1 मोल पनी थी हो पाने में घुल गई अब तुम्हेर पस जो मिक्षर बचा उसमें टोटल 3 मोल है ढ़की तो अमोनिया बनी हो सब घुल गई तो अब सोचो हाइट्रोजन के कितना मोल फ्रेक्शन है, टोटल मोल तीन है, टोटल मोल तीन है बच्छे, यह सर, रिमेनिंग 2.5, हाँ, बोलो, यह सर, लोजिक पता चला क्या है, यह सर, पहला काम होता है, लिमेटिंग निकालना, ठीक होगी बात, फिर होता है, आपको एक्जेक्ट यिल्ड निकालना, ठीक हो गया, फिर निकालना है कि परसेंटेज कितनी दे रखी है, तीसरा हो गया, चोथे नंबर पे पता लग कि इनीशियल इतना था यूज इतना हुआ बचा कितना है फिर पांचमा काम करना कुछ चोटा मुटा कोश्यन नीए पुरा एक पेज भरेगा डेड़ पेज भरेगा आपको इतने भरने नहीं है पस डेड़ तो मिनट पे अंसर निकाल लेने कुश्यन अच्छी कैटिगरी वा है कि तो के सथ नंबर बोल सकते हो कि नंबर बोल सकते हो कि मुक्ष परापती हो गई क्या कि मुक्ष परापती हो चलो सुलूइशन चेप्टर का कोई कुश्यन नी पूछ रहे भाप आर्पेस कोई बच्चा बोल रहा था अगर कुश्यन बोलने तो आर्पेस का बोल दो तो क्लास फ्री करें फिर हम लोग इस पर कोई रिस्पॉन्स नी है झाल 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 कि ऑत्रिभ झाल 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 कि झाल झाल. झाल झाल झाल